कॉंपी चेक करते वक्त क्या माहने रखता है आपका पैसा या आपका राइटिंग या आप जो सटिक जवाब दिये हैं क्या चलिए इस वीडियो हम जानते हैं आद हम बात करें व्यारमारबुड को कोंफी कर एक सब्जयक्टीव रहता है उससे स्थितिए में 50 मार्क का जो अब्जेक्टी रहता है वह A Barbie data आपको लिखना पड़ता है आग से पाड़ करिंगे दोनों कई सब्रद प्रक्राइब था जी यानकारी आपको graard अए करेंगा ताकि आपको 100-100 मांग सी या फिर 90 पलस लाने में दिक्कत ना हो उसमें आपको दे दिया जता है और हर एक और बंदा का दो से तीन सकेमा में जह जाता है और कंप्यूटर के अपने आपने नाम उसका लिखी जाता है रॉलpe नमर से पुरा लिखी जाता है है और सेऊरट वासने क्षिक कुम्पूटरए चार जन्य सुर्ग का जवाब देने के लिए उससी कि भंता क्या करता है मान जात करता है गेल डिया है सत्तर या 75 सब्सक्राइब आपको ब्लूपींध गेल दिया उस स्ट्रिम कंप्यूटर कीसे चेक करते हैं वह हम आपको बाताते दिखे एक नम्मर से लेके आप आपको जितना भी होगा ना वह पहले चेक कर लेता है उसके बाद जितना बचता है वो जिसे मालगी जिर्ट एक सिंगें एक से लेकि疫情 कर्दिए फिर सीट इसेड़ लेकिन चेक कितना कर पर 25 लड़ी करता लंद उच्छी पर 50 बांट या रात रातल वो चेक नहीं करता है वह भले ही आपका सही हो उससे वाव यह एक नमर से उठाएगा जहां तक उसको 50 तक उड़ जाएगा वहां तक सही रहीज़ ग़लत रहेगा यह बात समझने कुछिस कर औमर इस इस इस्तिति में चलता है माली जो कोई बंदा minutes 3 कर लिए लिख दिया बोलेगा के साथ में तो कम चाहस मेरा सही हो जागा उस इस्तिति में से निचेक होता है वो क्या करता है computer-based तेना computer एक नमर से ले क्या जितना थेना थैस्प हो या पहुत किया है है फिए न्सटिन को यह देदे रहाता है धुलिजर जो यह दूसरा पॉयार यह देता है दे रहाता यह क्यों प्रोफित कमाना नहीं है लौद भी दिखार का यह आपको इस बैसिस पहलिए थेरे वह चेक करते हैं कि इसे एन्प यू का हर एक बंदा जोना हर एक तरीका से ग्रामर तो सब का अलग रहता है ना तरीका से लिखा होगा लेकिन जो मेंड पॉइंट है वह सिर्फ सब का से मुराना चाहिए समझे बात फिर देखें आपको वह यह भी देखता है आपको कि कितना सही है आपका यह तो बहुत गलत भी है इधर उदर भी है तो आपको नमर दे देते रहता है और तीस चोथा बात याद रखेगा कि आप कि आंसर जो लिख रहे है ना मालीजे पहला का आंसर लिख रहे है तो पहला नमर लिख दिए आद दूसरा का आंसर मत लिख दीजेगा यहां पेजमन दिक् कर दिए तीन कान से लिखे दिए बात समझें